सो गाइस आज के वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पर दो बेस और चार डुअल टॉप के बारे में, जिसमें कि यहाँ पर दो स्कूप बेस होने वाले हैं इस सेटअप के ऊपर और यहाँ पर 12 इंच का चार टॉप रहने वाला है, जिसमें कि 12 इंच का speaker होने वाला है। कौन सा speaker रहेगा, कितने वाट का रहेगा, ये सभी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ इस वीडियो में। साथ ही साथ speaker जो है वो फोर ओम्स का speaker रहेगा इस स्कूप बेस में, जिसमें कि हमें एम्पलीफायर जो है वो कम वाटेज का लेना पड़े और उसमें हम काफ़ी अच्छे से चला सकते हैं। इस टाइप से यहाँ पर फोर ओम्स का speaker यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पर आहूजा का एल अठारह एस डब्ल्यू तेरह सौ एक्स जो कि speaker आता है, यहाँ पर इस speaker में तेरह सौ watt R M S power company बोलती है और पाँच इंच वॉइस कॉइल में speaker आता है, काफ़ी हेवी speaker है। तो इस speaker को हम यहाँ पर स्कूप बेस में डालने वाले हैं, जिसमें कि फोर ओम्स का speaker रहने वाला है और स्कूप बेस यहाँ पर दो पीस होने वाला है और यहाँ पर 300 वाट प्लस 300 वाट प्लस 80 वाट या फिर 60 वाट का एचएफ हम यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर जो कि 12 इंच का speaker रहेगा, आहूजा का speaker रहेगा, जो कि आप 12 इंच में आपको एल बारह एम बी तीन सौ speaker आपको देखने को मिलता है, वो speaker यहाँ पर यूज़ किया गया है इस डुअल टॉप में। और यहाँ पर बेस के लिए एम्पलीफायर जो रहेगा वो N Labs का X3 रहेगा, टॉप के लिए एम्पलीफायर रहेगा X2 जो कि N Labs का है, और Stabilizer यहाँ पर रहेगा सात के वी ए का। केबल वायर सारा डिटेल्स मैं आपको देने वाला हूँ इस वीडियो में, सभी का अलग अलग price बताने वाला हूँ। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर आहूजा का एल अठारह एस डब्ल्यू तेरह सौ एक्स speaker और स्कूप बेस का price. तो यहाँ पर speaker जो है वो तेरह सौ वाट का है। Speaker का अप्रॉक्सीमेटली price आप इक्कीस हज़ार या फिर बाईस हज़ार के आसपास में आपको एक ही speaker पड़ सकता है, price कम ज़्यादा हो सकता है। वहीं हम बात करेंगे तो यहाँ पर आपका कंप्लीट स्कूप बेस के साथ यहाँ पर अप्रॉक्स पैंसठ हज़ार के आसपास आप पकड़ के चलिए, या फिर आप सड़सठ हज़ार भी जा सकता है। price थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है, एक दो हज़ार रुपये के आसपास। तो पैंसठ हज़ार में आपको दो स्कूप बेस जो है मिल जाएगा तेरह सौ वाट जो कि आपका आहूजा का speaker रहेगा। और यहाँ पर 300 वाट प्लस 300 वाट प्लस 80 वाट का एचएफ रहेगा आहूजा का, जो कि एक कॉलम जो बनता है वो 680 वाट का आपका एक कॉलम बन जाता है। और 12 इंच का डुअल टॉप रहेगा, जो कि छोटा टॉप रहेगा आपका, लगभग आपका तीन फीट में जो आपका टॉप रहेगा वो रहने वाला है तीन फीट में। और उसका यहाँ पर price जो है पड़ने वाला है वो अप्रॉक्स सत्रह हज़ार के आसपास जो है एक टॉप का price पड़ने वाला है। और यहाँ पर सत्तर हज़ार रुपये में चार टॉप जो है कंप्लीट आपका निकल के आ जाता है। वहीं हम बात करेंगे इसके लिए एम्पलीफायर। तो बेस के लिए जो एम्पलीफायर रहेगा वो N Labs का X3 आपका यहाँ पर होने वाला है, जिसमें एक भाई ने कमेंट किया था जैसे कि आपने देखा। तो यहाँ पर बेस के लिए एम्पलीफायर N Labs का X3 होने वाला है, जिसमें कि पैंतीस हज़ार रुपये में आपको जो है एम्पलीफायर मिल जाएगा। इस एम्पलीफायर का फुल डिटेल्स वीडियो देखने के लिए आप चैनल में चेकआउट कर सकते हैं। और यहाँ पर टॉप के लिए एम्पलीफायर जो है वो X2 है, जो कि दो एम्पलीफायर हमने यहाँ पर इस सेटअप में यूज़ किया गया है। और यहाँ पर दो एम्पलीफायर इसलिए है क्योंकि एक एम्पलीफायर में दो टॉप रन होगा और दूसरे एम्पलीफायर में दो टॉप रन होगा। तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आपको कनेक्शन करना है। पचास हज़ार रुपये आपका दो एम्पलीफायर का प्राइस हो जाता है। एक एम्पलीफायर अप्रोक्स पच्चीस हज़ार से छब्बीस हज़ार के बीच में आपको मिल सकता है। प्राइस थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है। और वहीं हम बात करेंगे स्टेबलाइज़र के ऊपर, तो जो सात के वी का स्टेबलाइज़र आपका पड़ेगा वो कॉपर में आपका पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास में आपको काफ़ी अच्छा स्टेबलाइज़र मिल जाएगा मार्केट में। या फिर आप हिताची का लेते हैं तो अप्रोक्स बीस हज़ार रुपये के आसपास में मिल जाएगा सात के वी का स्टेबलाइज़र। वहीं हम बात करेंगे तो केबल, वायर और बोर्ड, वो अप्रोक्स पाँच हज़ार रुपये पकड़ के चलिए, जैसे कि स्पीकॉन केबल हो गया या फिर बहुत सारे वायर जो लगते हैं jack to jack, male female, वो सारे चीज़ जो है पाँच हज़ार रुपये आप एक्स्ट्रा पकड़ के चलिए। तो टोटल जो प्राइस निकल के आता है, अप्रोक्स प्राइस निकल के आता है दो लाख चालीस हज़ार रुपये, जिसमें कि आपका स्टेबलाइज़र और तीन एम्पलीफायर, चार टॉप और दो स्कोप बेस हो जाते हैं। यहाँ पर आपको मिक्सर भी लेना है, जिसमें कि आप डीजे के लिए आप सात हज़ार से लेकर के दस हज़ार का मिक्सर ले सकते हैं, तीन चैनल चार चैनल जो कि डीजे मिक्सर आता है उस टाइप के मिक्सर आप ले सकते हैं। तो अप्रोक्स आप दो लाख पचास हज़ार रुपये के आसपास पकड़ के चलिए, मतलब कि ढाई लाख में जो है वो काफ़ी अच्छा सेटअप आप बना सकते हैं इस टाइप का सेटअप। और यहाँ पर इसके लिए जनरेटर मैं आपको बता देता हूँ, इसके लिए आप जनरेटर दस के वी का लीजिए, जिसमें कि आप पार लाइट सारपी लाइट भी लगा सकते हैं। पार लाइट अगर लगाना है तो पार लाइट भी लगा सकते हैं, दस पार लाइट आप काफ़ी अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। दस के वी का स्टेबलाइज़र लीजिए, जिसमें कि आप आठ हज़ार वाट जो है लोड दे सकते हैं, काफ़ी अच्छा चलेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो प्राइस सारा चीज़ आपको डिटेल्स बता दिया है। तो वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन कॉल में सेट कर लीजिएगा, क्योंकि आपको डीजे से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो मिलते रहते हैं हमारे चैनल में। तो चलिए गाइस, आज के वीडियो में बस इतना ही था, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।